नमस्कार आप तब प्यारी सात्यों को तो मैं आपके सामने विज्ञान के बहुत important question paper लेकर के आया हूँ जिसके अंदर ये important question आपके exam के अंदर सीधे सीधे same language की रूप में छफने की प्रबल संभावना रहेगी और इसके साथ साथ में जो भी option है उनके भी मैं आपको solution है पहला question है कि एथेन में कार्बन प्रमाणों के मध्य सह सहयों जग आबंदों के संक्या है तो यहां पर देखो सबसे पहले तो आपको एक विशेष बात ध्यान रखना है कि यहां पर एथेन तो एथेन का formula होता है वो होता है C2H6 आपने देखा होगा CH3 CH3 इसको आप क्या को थे एक दो दो carbon है तो दो carbon single bond है एथेन बोलते हो इसमें पुच्चा गया है कि एथेन में मतलब carbon परमाणों के मध्य मतलब carbon परमाणों के मध्य तो एक ही bond है तो इस बात का ध्यान रखना इनके मध्य संसे जगा बंदों की संक्या एक हो जाएगी इस बात का ध्यान रखन तो जो option आपके fast है वो इसके अंदर right हो जाएगा next question है कौन सी दातू हतेली पर पिगल जाती है आपको पता है दो दातू ऐसी है जैसे कि cgm वक गैलियम यह ऐसी दातू है जो कमरे से थोड़े अधिक तापमान पर पिगल जाती है कमरे का तापमान होता है लगबग 25 degree celsius और हमारे सरीर का तापमान लगबग 35 degree celsius के आसपास होता है तो जब हम हतेली पर रखेंगे तो कमरे के तापमान से अधिक तापमान होता है तो cgm दातू है वो क्या हो जाती है आसानी से पिगल जाती है संकट कालीन हार्मोन कहलता है कि संकट कालीन हार्मोन किसे का जाता है जब आपके सामने अच्छानक से कुछ सेर या पिर कोई ऐसी दूविदा आ जाती जिसे आप गब्रा जाते हो तो उस समय कौन सा हार्मोन आपकी help करता है सा हार्मोन इस्त्रावित होता है तो इसके अंदर आपके राइट ऑप्सन भी हो जाएगा एड्रिनलीन हार्मोन नेक्स्ट क्यूशन है भोजन का पूर्ण पाचन वह अवसोशन कहां होता है तो हमारे सरीर में बोजन का जो पूर्ण पाच्चन होता है वो छुदांत्र या छोटी आत के अंदर होता है इसमॉल इंटेस्टाइन आपके यहाँ पर राइट हो जाएगा नेक्स्ट क्यूशन है गोलिय दरपन के द्रुव एवं मुक्य फोकस के बीच की दूरी कहलाती है तो मुक्य फोकस के बीच की दूरी पुचाई यहाँ पर तो मुक्य फोकस और द्रुव के बीच की दूरी फोकस दूरी हो जाएगा इसके अंदर आपके ओप्सन थर्ड राइ है कि कोई व्यक्ति पढ़ना चाहता है लेकिन उसको पच्चे सैंटी मिटर से दूर कोई भी बुक रख करके वह पढ़ सकता है लेकिन पास में कोई भुक नहीं पढ़ सकता है इसका मतलब क्या हुआ कि वह नज़्दिक की वस्तु यह तो इस पाश्ट नहीं देख सकता है लेकिन दूर की वस्तु इस पश्ट देख सकता है तो यह रोग होता है यह दूर द्रश्टी दोस के अंदर होता है जिसके अंदर दूर की वस्तु तो इस पश्ट दिखती है लेकिन नजदी की वस्तु इस पश्ट नहीं दिखती है तो दूर द्रश्टी दोस इ जाएगा हाइपर मेट्रोपा ठींक है आइपर सORी मेडी नेश्ट ए वॉल्ट किसका मात्रक पर हो जाएंक क्यों कि विभновत्र क्या होता है कि एक बिंदू से दूस्रे क्या ओम तक एक आंक आवेस सीप को ले जाने में किया जैताँ कारिय क्या कहलाता है विबंतर कहलाता है जिसका मात्रक वॉल्ट होता है नेक्स्ट है निचे दिया गया चित्र पारी तंतर के विबिन पोशी इस्तरों को दर्साता है चित्र में कौन सा पोशी इस्तर उत्पादकों को परदसित करता है इसके अंदर आपको बताना कि उत्पा आपको पता है कि नीले को लाल में अमल करता है चारक करता है सबसे पहले तो वो पता लगा इसका पता लगाने चोटी सी ट्रिक है आपको याद रखना अनील अनील में क्या है कि असे हो गया अमल ये करता है नीले को लाल तो इसमें पूछा है नीले लिटमस को लाल करता है कौ सा वीलेंग की परकरती हो जाएगी तो अमलिय हो जाएगी इस बात का ज्यान रखें आप नेक्स्ट है पितल के मुख्य अवयाओ के नाम बताईए पितल के किन यह पितल जो मिस्तर दातू होती है वो किन से मिलके बना होता है तो इसमें भी आपको एक ट्रिक याद रखनी है क याद रखना आपको पिता जी पिता जी से आप क्या याद रखोगे पी से आपके हो जाएगा पितल ता से हो जाएगा तामबा जिसे कौपर भी कहते है और जी से हो जाएगा जिंग ठीक है तो कौपर और तामबा से मिलक करके पितल बनता है तो इसके दो मुख्य अवयाओ हो जाएंगे नेक्स्ट है दो धातों के नाम बताईए जो परकरती में मुक्त अवस्ता में पाई जाती हैं तो परकरती में मुक्त या सवतंत्र अवस्ता में पाई जाने वाली धातों के नाम बोले तो आपको सोना और चांदी बताना है ठीक है नेक्स्ट है हमारे सरीर की सब से बड़ी अंतरिस्तावी गरंती हो जाएगी थायराइड इसमें बिलकुल राइट हो जाएगा नेक्स्ट है उस दर्पन का नाम बताईए जो बिम्ब का सिद्धा तथा आवर्दित परतिबिम बना सके तो इसमें दर्पन पुचा गया है जो सिद्धा बनाता है और दर्पन राइट हो जाएगा नेक्स्ट है एक एलेक्टरन पर आवेश का मान कितना होता है तो एक एलेक्टरन पर आवेश का मान माइनस 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 19 कुलाम होता है कुलाम जो आवेश का मात्रक होता है विदुत दारा की माप के सी यंत्र के द्वारा की ताइट नियुक्त की जाने वाले करत्रीम संसलेशित रशायन का नाम बताइए, इसके अंदर आपको CFC लिखना है क्लोरो फ्लोरो कार्बन जो और जोन परत को हनी पहुंचाने वाला है, नेक्स्ट क्योंसन है इलेक्ट्रान निमलिकतर की इलेक्ट्रान बिंडू सरशना क्या होगी अब मैंने आप चोटे चोटे स्वाल बता है बाकी में इंपोर्टेंट स्वाल के अंदर आपको पूरा पेपर बता जाता हूं इनको आप अच्छे से पढ़कर के जाए एक्जाम के अंदर परबल संभावना है कि इनी में से आपके क्यों क्योंसन आए यहाँ पर चोटे क्योंसन जैसे कि पादय पुत्त का नाम बता है यह जो भोजिय परदार्तों का वहन करता है तो इसके अंदर पहले का अंसर फलोईम हो जाएगा और दूसरे का है कि बोद्धों में जल वा खनीज लमनों का वहन करता है इसके अंदर जो राइट आंसर अंदर पूचे जाएंगे इस बात का ध्यान रखें तो अच्छे से इनको आपको पढ़के जाना है तो इसी परकार में आपके सामने और नए ने मॉडल पैपर जो ब्लू प्रिंट पर आदारित है लेकर के आता रहूँगा तो यदि आप चैनल पर पहली बार है तो कमेंट के अंदर जरूर एक बार रादे रादे लिखते हैं न इस परकार आप पूरा पैपर देख लो यहां पर और अच्छे से इनक्यूसन को आपको त्यार करना है बार बार इनक्यूसन को अच्छे से याद करना है तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद